तो सौ साल से पहले मेरा वादा है कि मेरा किया हुआ काम का एक बालू का रेत भी उसमें से नहीं झड़ने का काम करेगा। यहाँ की राजनीति वास्तविकता है कि धर्म के आधार पर लोगों ने ऐसा माहौल बना दिया है कि उससे लोग निकल नहीं पा रहे। हम अभी यात्री से है कि करवा रहे हैं, उसके बाद में जगह जगह सामुदायिक शौचालय बनवा रहे हैं, कब्रिस्तान का घेराबंदी भी होगा और दो तीन जो है कि रोड जो है कि सड़क भी हम लोग अभी ढलवाने का काम करने वाले हैं। ठीक है ना, हम लोग कच्चे खिलाड़ी नहीं हैं, समय आएगा तो उस हिसाब से राजनीति होगी। इसमें हम राजद में भी जो लोग थे उनको भी हराए हैं और जो भाजपा में लोग थे उनको भी हराए हैं। तो हम अपने बेस पर चुनाव यहाँ लड़ते हैं। कोई राजद चुनाव जीतने के बाद में भी या चुनाव से पहले अपने गाड़ी पर किसी पार्टी का झंडा हम नहीं टांगने का काम किए। जो जितना हमको देता है उसको दुगुना और नहीं तो तीन गुना के साथ नहीं लौटाते हैं ना, तब तक हमको सुकून नहीं मिलता। जो मेरे साथ जैसा दूसरे का कोई अगर धोती खोलने का अगर कोशिश करेगा तो उसका धोती वो खोल पाए या नहीं खोल पाए, इसका गारंटी तो हम नहीं देते हैं, लेकिन जो खोलने वाला आदमी है उसके धोती का कोई पता भी और ठिकाना भी यहाँ पता नहीं चलेगा। इसके लिए आप तो मुसलमान को ना सोचने का जरूरत है कि भाई हम जिस पार्टी को वोट दे रहे हैं वहाँ हमारा क्या जनाधार है, हमारा क्या विकास हो रहा है। इसमें
नमस्कार, आप देख रहे हैं STV NEWS और मैं हूं समीउल्लाह चंपारणी। हमारा पड़ताल जारी है। अभी हम पहुंचे हैं क्षेत्र संख्या बावन में। यहां से प्रतिनिधि है नसीम अख्तर, जो चुनाव फाइट किए थे और भारी मतों से उन्होंने चुनाव जीता था। नसीम अख्तर के लड़के मोहम्मद राहत इकबाल हमारे साथ हैं, इनसे हम बात करेंगे। जिस तरह से लोगों ने वादा किया था चुनाव में, क्या कुछ वाकई काम हो रहा है, ज़मीन पर कितना काम नज़र आ रहा है, कितना लोगों को लाभ मिल रहा है। राहत साहब, स्वागत कर लेते हैं पहले।
जी, आपको भी बहुत बहुत शुभकामना, क्योंकि जो भी नेशनल मीडिया है इस देश में आज की डेट में क्या कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं ये किसी से छुपी हुई चीज़ नहीं है। आप ही लोग हर जगह जो लोकल न्यूज़ है वो लोगों के बीच में जा रहे हैं, लोगों के समस्याओं को लोगों के बीच में ला रहे हैं, क्या कमी है क्या बेसी है या जो जायज़ सवाल है लोगों का वो उठाने का काम आप लोग कर रहे हैं। तो इस काम के लिए आप लोग बहुत ही बधाई के पात्र हैं। हमारा शुभकामना है कि आप लोग आगे बढ़ें और नेशनल मीडिया से उम्मीद जो लोग छोड़ चुके हैं उस उम्मीद को आप लोग पूरा करें। धन्यवाद।
राहत साहब, एक कड़वा सवाल, पहला सवाल मेरा, आप लोगों ने बड़ा बड़ा वादा किया था इलेक्शन में, ये होगा वो होगा। पहला सवाल मेरा है कि एक साल बीत गए आप लोगों के, एक साल तो कोरोना के नज़र हुआ, दो साल मान लिया जाए कि दो साल चुनाव के हो गए हैं, दो साल में क्या कुछ आपने किया है, क्या कुछ धरातल पर नज़र आ रहा है, कितना फ़ायदा लोगों को पहुंच रहा है आपसे?
देखिए, सबसे पहली बात तो हम लोगों का दो साल नहीं हुआ, छः महीना अप्रोक्स चुनाव लेट ही था, ठीक है ना। और शपथ ग्रहण किए हुए हम लोगों को पूरा एक साल से दो चार दिन फाजिल अभी हो रहा है। मतलब कि कुल मिलाकर के आप ये कह सकते हैं कि एक साल से हम लोग यहाँ के जनप्रतिनिधि बने हुए हैं।
और जब विकास की आप बात कर रहे हैं तो जहाँ पे हम लोग बैठे हुए हैं ये मेरे विकास का मंच है, ठीक है, ये मेरे पिताजी के द्वारा इस काम को करवाया गया हुआ है। और सबसे पहला मेरा ये काम था, कैमरा है आपके पास, आप न्यूज एंकर है, आप खुद देख सकते हैं कि किस क्वालिटी का ये काम हुआ है, है ना। और कहने का मतलब है कि इस तरीके के कम से कम दसों प्रोजेक्ट जो है कि हमारा क्षेत्र में अभी चल रहा है और भी और प्रोजेक्ट स्टार्ट होने वाला है। हम लोग अगर विकास के मुद्दा पर आए थे तो हम लोगों का विकास ही मुद्दा है। आप अगर इस क्षेत्र संख्या बावन में घूमें, इससे पहले भी यहाँ के जिला परिषद के जो है कि सदस्य रह चुके हैं और इससे पहले जिला परिषद का क्या कार्यकाल रहा हुआ है वह तो दूर की बात है। जिला परिषद का पोस्ट होता है ये भी यहाँ का कोई लोग नहीं जानता था कि हाँ जिला परिषद भी कोई मतलब कि पोस्ट होता है। जब चुनाव हम लोग जीत करके आए उसके दो चार दिन के बाद ही छठ था, उस दिन से हम लोगों की गाड़ी निकली जीतने के बाद आज तक हम लोग इस सात पंचायत के जनता के बीच में ही हैं और जनता के समस्याओं का समाधान कर रहे हैं और जितना हो सकता है हम लोगों से उतना हम लोग विकास का काम करने का काम कर रहे हैं। और जो भी काम कर रहे हैं हम लोग, अगर मान लीजिए कि पक्का वर्क कर रहे हैं कंस्ट्रक्शन का, तो सौ साल से पहले मेरा वादा है कि मेरा किया हुआ काम का एक बालू का रेत भी उसमें से नहीं झड़ने का काम करेगा। ये नहीं कि यहाँ सिर्फ फोटो खिंचवाए, काम किए, बात खत्म हो गई, वैसी बात नहीं है। काम विद क्वालिटी लोगों को हम लोग देने का काम कर रहे हैं। और आप लोगों को ये आश्वस्त कराना चाहेंगे हम कि ये पाँच साल जो हम लोगों का जो गुजरेगा, यहाँ के लोग देखेंगे कि यहाँ जिला परिषद का क्या कार्यकाल होता है और जिला परिषद किस तरीके से चलाया जाता है।
राहत साहब, ये बताइए, जो बचा हुआ टाइम आपके पास है, जो रिमेनिंग टाइम है, उसमें जनता के लिए और क्या-क्या करना चाहते हैं, क्या-क्या काम यहाँ के लोग देखेगा आपके ज़रिए से?
देखिए, हम आपको पहले ही बताएँ कि हमारे अभी कम से कम प्रोजेक्ट कितने हर गांव में कुछ न कुछ हर जगह हमारी चल रही है और हमारा जैसे जैसे वित्तीय वर्ष आएगा, हर वित्तीय वर्ष में हम लोग हर जगह कुछ न कुछ विकास का काम करेंगे, इसमें कोई समझौता नहीं है। हम लोग यहाँ जात की राजनीति और धर्म की राजनीति करके नहीं आए हैं। आप पता कीजिएगा कि ये पताही जो क्षेत्र है, यहाँ कहने का मतलब है जिस समाज से हम आते हैं वहाँ बहुत अल्प मात्र में है, फिर भी चुनाव हम यहाँ से भारी मतों से जीत करके आए हैं। तो हमको कोई एक समाज का लोग वोट नहीं दिया है, हमको हर समाज का वोट लोग दिया है और हर समाज का वोट हमको इसी बेस पर मिला है कि हम विकास के नाम पर वोट लोगों से मांगे हैं। और एक चीज़ और आपको बता देते हैं, ये जो जिला पंचायत का चुनाव होता है ये राजद वर्सेस भाजपा नहीं होता है, इसमें बीसों प्रत्याशी चुनाव उतरते हैं और हर जाति का प्रत्याशी होता है, एक एक जाति में दो दो प्रत्याशी उतरते हैं, समझ रहे हैं ना। आ हर जाति का प्रत्याशी होते हुए भी और वहां से वोट लेना बिहार में बहुत ही मुश्किल काम हो जाता है। यहाँ की राजनीति वास्तविकता है कि धर्म के आधार पर लोगों ने ऐसा माहौल बना दिया है कि उससे लोग निकल नहीं पा रहे हैं। लेकिन हमने अपना अपने आप में अहद किया था कि हम जो वोट मांगेंगे विकास के नाम पे मांगेंगे।
जिसका कारण हुआ कि जब लोगों से हम वोट मांगने चले तो हमारी ये सोच लोगों के दिलों में और दिमागों में उतरी और लोगों ने कहा कि नहीं, ये बंदा जो कह रहा है ये सही कह रहा है, इसके बातों में सच्चाई लग रही है, इसको हम एक बार आजमाना चाहेंगे। जिस कारण बस हुआ कि हमको हमारे समाज के साथ साथ सारे समाजों के लोगों ने वोट दिया और हम बहुत ही भारी मतों से चुनाव यहाँ जीत करके आने का काम किए।
दो तीन योजना का नाम बता दीजिए जो करने वाले हैं आप।
देखिए, सबसे पहले हम अभी यात्री शेड और जो है कि करवा रहे हैं, उसके बाद में जगह जगह सामुदायिक शौचालय बनवा रहे हैं, ठीक है। अभी हमारे एक दो जगह जो है कि हमारा कब्रिस्तान का घेराबंदी भी होगा और दो तीन जो है कि रोड जो है कि सड़क भी हम लोग अभी ढलवाने का काम करने वाले हैं, ठीक है ना। ये अभी जस्ट अभी शुरू होगा, अभी मेरा कल या परसों से अभी चार और पाँच नए प्रोजेक्ट पे हम अभी काम करने वाले हैं।
और राहत साहब, अगला सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं। आगे का कार्यकाल किस तरह से रहेगा, चुनावी कार्यकाल आपका किस तरह से चुनाव लड़ेंगे आप?
देखिए, जो ये आप चुनाव की बात कहें हैं, अभी हमारे पापा यहाँ से जिला परिषद के सदस्य हैं, अगर आज वो पटना गए हुए हैं, उनके अनुपस्थिति में ही हम आपको इंटरव्यू दे रहे हैं, अगर वह होते तो वो खुद आपको इंटरव्यू देते हैं। हमारा जो चुनाव आगे लड़ने का जो मकसद है, अभी हमारे पास तीन से साढ़े तीन साल यहाँ काम करना है। अगर हम यहाँ काम करते हैं, अगर ये सात पंचायत की जनता अगर हमसे सेटिस्फाइड हो जाती है कि नहीं ये बंदा जो है कि ये ईमानदार है, ये काम कर रहा है, ये आगे के राजनीति के लिए सक्षम है, तो उसके बाद में ऑटोमेटिक सी बात है कि हम राजनीति करेंगे। कोई भी राजनीति में आता है तो इसी उम्मीद से ना आता है कि उसको शीर्ष तक पहुंचना होता है। तो हम लोग उस मानसिकता से आए हैं कि हम लोगों को शीर्ष तक पहुंचना है और शुरुआत जो है कि हम लोग 2001 से किए हुए हैं और नीचे से बढ़ते बढ़ते हम लोग यहाँ तक आए हैं। और उसके बाद में आगे भी हम लोगों की कोशिश है कि लोगों के बीच में विकास का मंत्र लेकर के जाएं और उसके साथ साथ अपने राजनीतिक कद को भी आगे बढ़ाने का काम हम करेंगे।
पार्षद का चुनाव लड़ेंगे या आधे भी भाग्य आजमाएंगे?
नहीं, ये तो स्पष्ट है ना, हम कह तो दिए कि अभी समय है। देखिए, राजनीति जो होता है समय से की जाए तो बेहतर होता है। अच्छा। ये राजनीति का एक मूल मंत्र भी होता है। अगर जो भी लोग राजनीति थोड़ा समझते हुए ये बात को जानते हैं कि बेसमय राजनीति करना बहुत कच्चा काम होता है, समझ रहे हैं ना। हम लोग कच्चे खिलाड़ी नहीं हैं, समय आएगा तो उस हिसाब से राजनीति होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। हम अपने आप को जिस काबिल महसूस करेंगे और जनता हमको जिस लायक चाहेगी उस पद का चुनाव हम लोग लड़ेंगे।
और राहत साहब ये बताइए, अभी पताही प्रखंड के जो प्रखंड अध्यक्ष बनाए गए हैं, पहले भाजपा में थे, भाजपा प्रखंड अध्यक्ष थे, अभी राजद प्रखंड अध्यक्ष बनाए गए हैं। वो जिला परिषद का जो चुनाव आपके अगेंस्ट लड़ते हैं, आप भी राजद से है और राजद की सीट पर उनको बैठाया गया है, किस नज़रिए से देख रहे हैं इसको?
देखिए, आप जो ये बात जो राजद और भाजपा वाली बात आप कह रहे हैं, हम लोग जिला परिषद का पहली बार चुनाव जो है 2016 में लड़े थे, ठीक है। 2016 में जब हम चुनाव लड़े थे तो एक महाशय हैं वो बा इक्यावन, यहाँ पता ही में दो क्षेत्र है जिला परिषद का, एक इक्यावन और एक बावन है। तो वो इक्यावन से चलकर बावन में आए थे लड़ने, समझिएगा इस बात को।
और वो उस वक्त वर्तमान राजद के प्रखंड अध्यक्ष थे, ठीक है। तो वो चुनाव तो हम हार गए 2016 वाला, उसमें 21 आदमी चुनाव लड़ा था, उसमें हम दूसरे नंबर पर थे। हम लोग कुछ ही वोट से हारे थे, मतलब 100-200 वोट के अप्रोक्स से चुनाव हम लोग किसी कारणवश हार गए थे। लेकिन जो राजद के जो प्रखंड अध्यक्ष वहाँ से आके यहाँ चुनाव लड़े थे, उनसे हमारा वोट ज़्यादा था। हाँ, उनको चुनाव हम लोग हराए थे। ये कहने का मतलब ये जो चुनाव होती है ये पार्टी समर्थित नहीं होती है। जिला परिषद का चुनाव ये लोग अपने बेस पर चुनाव लड़ता है और अपने क्षमता पर लड़ता है। किसी पार्टी और किसी पहचान की मोहताज ये चुनाव नहीं होती है, ये क्लियर है ये चीज़। और रहा सवाल इस चुनाव का, जो 2021 का चुनाव जो हम लोग जीते हैं, तो जिस शख्स के बारे में आप अभी बात कर रहे हैं कि भाजपा में थे, अभी नए नए राजद में वो अभी आए हैं, ठीक है, और यहाँ के प्रखंड अध्यक्ष बनाए गए हैं, तो जब वो भाजपा के ही पदाधिकारी थे तब वो चुनाव लड़ रहे थे जिला परिषद का, तो उनको भी हम दुगुना वोट से चुनाव हराए हैं महाराज। हाँ, वो चुनाव जो अभी हराए हैं तो उससे दो ही गुना ज़्यादा हमारे पास वोट है। जाके डाटा उठा के आप देख लीजिए, कोई हमसे 150 और दो सौ पाँच सौ वोट से चुनाव नहीं हारा है, उससे डबल मात्रा से चुनाव हारे हैं जब वो भाजपा में थे। तो हम राजद में भी जो लोग थे उनको भी हराए हैं और जो भाजपा में लोग थे उनको भी हराए हैं। तो हम अपने बेस पर चुनाव यहाँ लड़ते हैं, कोई राजद और भाजपा के हम मोहताज नहीं है। यहाँ के ये सात पंचायत के जो जनता मालिक है वो अपने दिलों में हमको रखती है और वो हमको वोट देती है। जब वो वोट देते हैं तो हम चुनाव जीत करके आते हैं। हमको किसी पार्टी का, किसी लोबों का जरूरत नहीं है। हम आज तक इस चुनाव जीतने के बाद में भी या चुनाव से पहले अपने गाड़ी पर किसी पार्टी का झंडा हम नहीं टांगने का काम किए हैं, समझ रहे हैं ना। हमारा कहने का मतलब साफ है यहाँ पर कि सात पंचायत की जनता है, इसमें हर जाति से हर समाज से चुनाव लड़ता है, पार्टी समर्थित होबे नहीं करता है, तो हम किसी एक दल में कैसे जाएं? हमारा बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो भाजपा को वोट देते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो राजद को वोट देते हैं, तो हम किसी एक का झंडा लेके घूमेंगे तो बाकी हमारा क्या राजनीतिक आधार घटेगा कि बढ़ेगा? घटबे करेगा ना।
राहत साहब, आपको क्या लगता है राजद के शीर्ष नेताओं के द्वारा आपके कद को, आपके पोजीशन को कम करने की कोशिश हो रही है?
देखिए, कद वाली जो बात आप कह रहे हैं कि हमारे कद को अगर कोई कम करने की कोशिश अगर कर रहा है, तो हम एक आपके माध्यम से हम उनको एक बात कहना चाहते हैं कि पंचायती राज का पुनर्गठन जो है 2001 में हुआ था, तो हमारे वालिद साहब 2001 के में यहाँ से वार्ड सदस्य का चुनाव लड़े थे, क्योंकि बाकी जो पोस्ट था वो रिजर्व था यहाँ। तो जब वो चुनाव लड़े तो यहाँ से वार्ड सदस्य का चुनाव वो जीते। फिर उसके बाद में 2000 जब छः आई, दोबारा जब चुनाव हुआ तो फिर ऐसा हुआ है कि वार्ड सदस्य भी रिजर्व हो गया, अब बाकी पोस्ट तो था ही। तो क्या हुआ कि वो पंच का एक सीट था जो कि जनरल कोटा में था, तो लोगों ने यहाँ के कहें कि आप जो है कि पंच का ही चुनाव लड़िए, क्योंकि हम आपको जनप्रतिनिधि के तौर पर देखना चाहते हैं, तो हम पंच का भी चुनाव लड़े और हम फिर जीते।
उसके बाद में 2001 से लेकर 2011 तक हम अपने ग्रामीण जो हमारा गांव है वहाँ के हम जनप्रतिनिधि बने रहे। 2011 में ऐसा हुआ कि कोई भी सीटें यहाँ नहीं रहा जनरल कोटा में, तो हम लोग कोई चुनाव नहीं लड़े। फिर 2011 के बाद 2016 आया तो लोगों ने कहा कि देखिए कि यहाँ से हम आपको जिला परिषद यहाँ यहाँ रहता है जनरल सीट, आप जिला परिषद से चुनाव लड़िए। तो हम लोगों ने अपना कमर कसा, लोगों ने कहा तो चुनाव हम लोग क्या है कि जिला परिषद का लड़ने का काम किए। उस जिला परिषद के चुनाव में जो है कि हम लोग दूसरे स्थान पे आए थे और आपके माध्यम से उन लोगों को कहना चाहेंगे जो लोग के बारे में आप कह रहे हैं कि मेरे राजनीतिक आधार को कम करने का कोशिश कर रहे हैं, तो आप समझ लीजिए कि हम शुरुआत कहाँ से किए हैं और हम पहुँचे कहाँ हैं। हमारे सफ़र में इससे पहले भी बहुत बाधाएं आए हैं, लेकिन हम तोड़ने का काम किए हैं। और जो जितना हमको देता है उसको दुगुना और नहीं तो तीन गुना के साथ नहीं लौटाते हैं ना, तब तक हमको सुकून नहीं मिलता। जो मेरे साथ जैसा व्यवहार करेगा उसको वैसा जवाब मिलेगा। हम अपना राजनीति करते हैं, हम न किसी में बाधा डालते हैं और न अपने में बाधा पसंद करते हैं।
और राहत साहब ये बताइए, 2024-25 का लोकसभा का चुनाव आ रहा है, तरह तरह की तैयारियां हो रही है, आप इसको किस नज़रिए से देख रहे हैं?
देखिए, लोकसभा का चुनाव है, उसके बाद विधानसभा का चुनाव है। हम लोग तो इसी बात से ना आश्वस्त रहते हैं कि जो हम लोग लड़ रहे हैं अभी पंचायती स्तर का चुनाव, आगे क्या होगा नहीं होगा वो समय बताएगा, ठीक है ना। और समय से पहले राजनीति करना ये एक बेवकूफ़ाना काम होता है, समझ रहे हैं ना। एक बात बताइए कि जिला परिषद का चुनाव एगो नसीमे साहब यहाँ से लड़ते हैं, बीसों जनप्रतिनिधि लड़ता है यहाँ से चुनाव। एक किसी को अगर कोई पार्टी अगर बढ़ावा देगा तो ऑटोमेटिक है कि उन्नीस उसके खिलाफ हो जाएगा। ये तो स्वाभाविक सी चीज है, इसमें कोई कहने की बात नहीं है। एगो हम ही थोड़ी है, हमारा तो अपना राजनीतिक आधार है, हमको किसी की जरूरत नहीं है। लेकिन बाकी जो लोग है, अठारह गोड़े अगर खिलाफ करेगा तो बर्दाश्त कर पाएगा? उतना बाहुबली या उतना बड़ा नेता यहाँ कोई नहीं है, हमको नहीं दिखाई दे रहा है कि अपने आधार पर वोट ले ले, समझ रहे हैं ना। सब एक दूसरे पर क्या है कि निर्भर है, समझ रहे हैं ना। उतना गस्टेड यहाँ नेतागिरी हम किसी का नहीं देखते हैं, हम यहाँ नेतागिरी कुछ टाइम से देख रहे हैं, समझ रहे हैं ना। अब दूसरे का कोई अगर धोती खोलने का अगर कोशिश करेगा तो उसका धोती वो खोल पाए या नहीं खोल पाए, इसका गारंटी तो हम नहीं देते हैं। लेकिन जो खोलने वाला आदमी है उसके धोती का कोई पता भी और ठिकाना भी यहाँ पता नहीं चलेगा। इसके लिए आप आश्वस्त रहिए। कारण इसमें लॉजिकल बात है, एक हम अपनी बात नहीं कह रहे हैं। आप यहाँ से हमारा इंटरव्यू लेकर के जाइए, अब बाकी जो जनप्रतिनिधि यहाँ तैयारी करते हैं जिला परिषद का, उन सब से इंटरव्यू ले लीजिए और कह दे कि हम उनके साथ हैं जो किसी एक को बढ़ावा देंगे, तब आप हम आके हमसे बात कीजिएगा। तो एक का खिलाफ एक को बढ़ावा देने के चक्कर में आप उन्नीस का खिलाफत अगर आप ले रहे हैं तो आपको राजनीति करने का कहीं ना कहीं तरीका भी मालूम नहीं है। आपके राजनीतिक कद पे सवाल उठ रहा है कि आप किसी को बनाना तो दूर का बात है, आप बनने के लायक भी नहीं रहिएगा।
राहत साहब ये बताइए, शहाबुद्दीन ने राजद के लिए बहुत कुछ किया, अपने आप को कुर्बान कर दिया उस पार्टी के लिए, और उनकी मिसेज हिना शहाब पार्टी से कुछ उखड़ी उखड़ी नज़र आ रही है, पार्टी से कुछ खास ताल्लुक और ख़ास कुछ लगाव नहीं दिख रहा है। हाल फिलहाल में ढाका फुटबॉल टूर्नामेंट में भी वो आई थी कि आप लोग भी इसके समर्थन में पहुंचे हुए थे, इस दृष्टिकोण को किस रूप से देख रहे हैं?
देखिए, ये जो बात शहाबुद्दीन साहब वाली बात आप कह रहे हैं, हम आपको एक चीज़ अपने बारे में हम बता दिए हैं पहले ही कि हमारी जो राजनीति पर्सनल, हम सारे समाज को लेकर राजनीति करते हैं। यहाँ अगर भाजपा का भी लोग अगर विधायक जी अगर इनवाइट करते हैं ना तो हम जाते हैं, राजद का लोग भी इनवाइट करता है तो हम जाते हैं। आज साहेब के परिवार आई थी तो वो लोग भी इनवाइट किए थे तो हम लोग, आप लोग देखे थे कि हम लोग ढाका में थे। तो हम लोग को है कि अपना राजनीति करते हैं, हम किसी के साथ बैर नहीं करते हैं। आप बात हिना साहब वाला कहें, उस सवाल को आप ले लीजिए। ये जो आप बात कहें कि हिना साहब को साइड किया जा रहा है राजद के द्वारा या मुस्लिम को साइड किया जा रहा है, तो ये कहने का मतलब है कि मुस्लिम समाज को सोचने की ज़रूरत है, इसको हमको सोचने की ज़रूरत नहीं है। हमारा तो बहुत छोटा क्षेत्र है, बिहार तो बहुत बड़ा है, है ना। तो पूरे बिहार के जो मुसलमान हैं उनको ना सोचने का ज़रूरत है कि भाई हम किस पार्टी के साथ जाएं, किसके साथ नहीं जाएं। देखिए, यहाँ पर हम जातिवाद को बढ़ावा नहीं दे रहे हैं, लेकिन बिहार में जातिवाद होता है। अगर पासवान समाज के साथ अगर गलत हो रहा है तो पासवान समाज को सोचने की ज़रूरत है कि मान लीजिए हम किसके साथ रहेंगे तो हमारा क्या होगा नहीं होगा। यादव समाज के साथ अगर गलत होगा तो यादव समाज को सोचने का ज़रूरत है कि भाई हम किस राजनीतिक पार्टी के साथ रहेंगे जिसमें हमारा उत्थान होगा, क्योंकि यहाँ जो है लोग अपने जाति को गोलबंद करके ही राजनीति करते हैं, है ना। तो यहाँ मुसलमान जो जाति गोलबंद होकर के राजद को वोट देते हैं तो मुसलमान को ना सोचने का जरूरत है कि भाई हम जिस पार्टी को वोट दे रहे हैं वहाँ हमारा क्या जनाधार है, हमारा क्या विकास हो रहा है। इसमें हमको कुछ नहीं कहना है, ये उस समाज के लोगों को सोचने और समझने की ज़रूरत है। मैं भी उसी समाज से आता हूँ, लेकिन मेरा एक अपना राजनीतिक स्टैंड है, इसलिए मैं इस पर कोई भी चीज़ खुल करके नहीं कह सकता हूँ, ठीक है ना, कि इसमें मेरा क्या ओपिनियन है। क्योंकि अगर हम अपना ओपिनियन देने लगे तो हमारा जो ये सात पंचायत के विकास का जो एजेंडा लेके चले हैं वो कहीं ना कहीं छूट जाएगा। इस सब सवालों का जवाब हम स्पष्ट रूप से आपको नहीं दे पाएंगे। इन सवालों का जवाब चाहिए तो उस कौम के लोगों के पास जाइए, उनके पास जाइए, वो अपने अपने राय विचार आपको बताएगा कि हाँ क्या सही है क्या गलत है।
तो देख सकते हैं मोहम्मद राहत इकबाल हैं जो ज़िला पार्षद बावन नसीम अख्तर के पुत्र हैं। काफ़ी राजनीति में सोच और समझ रखते हैं, एक बतौर प्रतिनिधि ये उनके काम कर रहे हैं और दावा कर रहे हैं कि हमारा क्षेत्र है क्षेत्र संख्या बावन विकास की तरफ अग्रसर है। जो हमने वादा किया था चुनाव के वक्त में, एक एक वादों को हम ज़मीन पर और धरातल पर उतरने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं और हमारा काम गुणवत्तापूर्वक हो रहा है। इन्होंने कहा कि मेरा जो भी काम किया हुआ सौ साल से पहले नहीं हिलने वाला है। ये पड़ताल भी जारी रहेगा, हमारा सफ़र यूं ही जारी रहेगा। तो तमाम तरह के अपडेट्स के लिए बने रहिए STV NEWS के साथ। अगर आप फेसबुक पर हैं तो STV NEWS 24 के पेज को फॉलो करके लाइक कर दीजिए और अगर आप यूट्यूब पर हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी जरूर बजा लीजिएगा। मुलाकात होगी अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।